Hi everyone, welcome back to my channel. मैं हूं शिवानी, ले आई हूं आप लोगों के लिए एक और हैशटैग BeBold की वीडियो। आज बात करेंगे कि अगर आप अपने प्यूबिक एरिया को शेव करना चाहते हो, प्यूबिक हेयर्स को शेव करके हटाना चाहते हो, बहुत सारे मेथड होते हैं, बहुत सारे लोगों की प्रेफरेंस लेकिन shaving होती है क्योंकि वो बहुत कन्वीनियंट है, इजी है, खुद से आप कर सकते हो, बहुत ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करने आपको और कभी भी कर सकते हो। तो ऐसे में बहुत सारे लोगों को शेव करना ही बेटर ऑप्शन लगता है। एंड हाँ, पेनलेस भी है, क्योंकि वैक्सिंग वगैरह अगर करो तो वहाँ पे थोड़ा फिर पेनफुल हो जाता है। तो अगर आप शेव करना चाहते हो तो कुछ ऐसे टिप्स एंड ट्रिक्स मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में, ताकि इजीली आप शेव करके अपने प्यूबिक एरिया को अच्छे से मेंटेन कर पाओ और हाइजीनिक रख पाओ। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अगर वीडियो मेरी अच्छी लगती है तो एक लाइक कर दिया करो, ताकि मुझे भी पता चले कि आपको ये वीडियो पसंद आई और मुझे भी थोड़ा अच्छा लगता है और, और काम करने का मन करता है। तो कर दिया करो एक लाइक और कमेंट करोगे तो मुझे और भी बहुत अच्छा लगता है। मैं सबके कमेंट्स पढ़ती हूँ, ट्राई करती हूँ हार्ट्स देने का, रिप्लाई देने का, तो कमेंट्स करा करो प्लीज़ और सब्सक्राइब कर लेना मेरे चैनल को अगर यहाँ पे आप पहली बार हो तो। आइए अब शुरू करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। मेरी पहली टिप आप लोगों के लिए ये है कि अगर आपके pubic hair बहुत ज़्यादा बड़े हो गए हैं और आपको थोड़ा डर लग रहा है कि कैसे करें, समझ नहीं आ रहा है, तो पहले उन्हें ट्रिम कर लीजिए। ट्रिम करने के लिए आप ट्रिमर का यूज़ कर सकते हैं या फिर कैंची का भी यूज़ कर सकते हैं। जब साइज़ थोड़ा छोटा हो जाएगा हेयर का तो शेव करना ज़्यादा ईजी रहेगा और नेक्स्ट टाइम से तो आप इतने ज़्यादा बढ़ने ही मत दो, पहले ही शेव कर लो। मेरी नेक्स्ट टिप आप लोगों के लिए ये है कि अच्छे से उस एरिया को साबुन से या शावर जेल से साफ़ कर लें, क्लीन कर लें और उसके बाद ही आप शेव करें, ताकि आप ज़्यादा हाइजीन मेंटेन कर पाएँ shaving करते टाइम। मेरी थर्ड टिप, नेक्स्ट टिप ये है कि shaving करने के लिए आप कुछ शावर जेल या साबुन या जैसे शेविंग क्रीम या shaving वाला फोम होता है, उस तरीके का कुछ भी आप यूज़ करेंगे तो ईजीली शेव होगा, कट्स वगैरह के चांसेस काफ़ी कम होंगे और आपकी स्किन भी इरिटेट नहीं होगी। तो आप जो भी अफोर्ड कर पाएँ या जो भी आपको अच्छा लगता है उस हिसाब से आप चूज़ कर सकते हैं। शेविंग क्रीम आप यूज़ कर सकते हैं, शेविंग फोम आता है वो आप यूज़ कर सकते हैं, शावर जेल आप यूज़ कर सकते हैं, थोड़े झाग बना लें उस एरिया पे, साबुन से भी आप बना सकते हो, डिपेंड्स अपॉन योर चॉइस। आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हो, वो भी बहुत सारे लोग बताते हैं कि एलोवेरा जेल लगा लो, पर पर्सनली मुझे ठीक नहीं लगता एलोवेरा जेल यूज़ करना। आप ट्राई करके देख लेना अगर आपको सूट करे तो। ऑयल भी बहुत सारे लोग बताते हैं, ऑयल भी अगेन मेरे को नहीं ठीक लगता है। बाकी जो मैंने पहले चीज़ें बताई वो ज़्यादा प्रेफरेबल लगती है, सो चूज़ जो भी आपको सही लगे। मैंने आपको सारे ऑप्शन बता दिए हैं। मेरी नेक्स्ट टिप आप लोगों के लिए ये है कि रेज़र कौन सा यूज़ करें। तो देखिए, जो एक पिंक वाला रेज़र आता है ना जिलेट का, विमेन रेज़र, इवन मेंस को भी मैं बोलूँगी विमेन वाला जो रेज़र है वो आप यूज़ कर सकते हो, वो काफ़ी ईजी होता है यूज़ करना, तो आप वो यूज़ कर सकते हो। और कोई अफोर्डेबल चीज़ अगर आप ढूंढ रहे हो कि थोड़ा सस्ता सा, तो यूज़ एंड थ्रो जो रेज़र आते हैं वो यूज़ कर लो। मतलब आई थिंक दस पंद्रह बीस रुपये की रेंज में आता है, पहले दस रुपये का आता था, I don't know अभी कितने का आता है बिकॉज हम बल्क में लेते हैं।
तो मुझे एक का रेट नहीं पता है अभी इतना, अभी क्या चल रहा है। सो आई थिंक यही रेंज है, दस पंद्रह बीस रुपये का ही आता है। तो यूज़ एंड थ्रो जो रेज़र है वो आप यूज़ करो, जब तक चल रहा है चलाओ। नेक्स्ट टिप इसी में आ जाती है कि बहुत ज़्यादा एक ही को लंबे टाइम तक रेज़र को नहीं चलाना है। जब वो थोड़ा सा घिसने लगे, आपको लगे कि बार बार आपको यूज़ मतलब एक सरफेस पे यहाँ के बाल हटाने हैं तो ऐसे बार बार चार पांच बार करना पड़ रहा है तब जाके हट रहे हैं, तो मतलब वो ख़राब हो गया है, रेज़र घिस गया है, उसको फेंक दो, नया वाला यूज़ कर लो। और अगर आप वो कार्ट्रिज वाला यूज़ करते हो जिसमें वो मतलब चेंज हो जाती है तो आप वो यूज़ कर सकते हो। नेक्स्ट टिप बॉयज़ के लिए है। दूसरे बॉडी पार्ट का अगर आपका कोई रेज़र है, जैसे कि फेस का है या और अगर आप बॉडी के हेयर हटाते हो, उसको अलग रखें और अपने प्राइवेट पार्ट वाले एरिया के रेज़र को अलग रखें। नेक्स्ट टिप है कि रेज़र जहाँ पे भी आप रखते हो वो एरिया बहुत ही ज़्यादा हाइजीनिक हो। बहुत सारे लोग बाथरूम में ऐसे ही छोड़ देते हैं और वहाँ पे बाथरूम भी उनका क्लीन नहीं रहता। या तो आप अपने बाथरूम में क्लीनलीनेस बना के रखो, जहाँ पे आपका टूथब्रश वगैरह है, अगर आप वहाँ उसके साथ रख रहे हो तो वहाँ पे भी थोड़ा ध्यान रखो। आप उस पर कवर भी लगा सकते हो, जैसे रेज़र का जो कवर मार्केट से आता है उसी को आप सेव कर लो, वापस से रेज़र पर लगा दो ताकि वो तब तक थोड़ा ढका हुआ रहे। नहीं तो मैं बोलूँगी एक टिश्यू में रैप करके आप अपनी अलमारी में रख लो, जब भी आपको यूज़ करना है उसे लेके वॉशरूम गए, यूज़ करा और वापस से उसको एक टिश्यू में या टॉयलेट रोल में रैप करके आप रखो, तो थोड़ा सा हाइजीन रहेगा और आपका जो प्राइवेट पार्ट का एरिया है वो भी थोड़ा हाइजीनिक रहेगा अगर आप एक साफ़ और क्लीन रेज़र यूज़ करोगे तो। मेरी नेक्स्ट स्टेप आप लोगों के लिए ये है कि आप धीरे धीरे स्लोली जेंटली यूज़ कीजिए रेज़र को। और अगर आपकी थोड़ी स्किन ऐसी है कि मतलब थोड़ा ढीली है तो थोड़ा ऐसे हाथ से एक हाथ का यूज़ करें उसको ऐसे टाइट करने में और दूसरे हाथ से आप रेज़र का यूज़ करें, तो थोड़ा सा उस एरिया को टाइट, जैसे कि हम आईब्रो बनवाते हैं, ये लड़कियों को पता होगा, आईब्रो बनवाते हैं तो ये थोड़ी ऐसी स्किन होती है तो हम ऐसे पकड़ के टाइट करते हैं ना एरिया को, तो क्या है टाइट स्किन पे इजीली बाल जो है वो निकल जाते हैं। सेम में अगर आप रेज़र यूज़ करते हो तो एक हाथ से उसे टाइट करो और दूसरे हाथ से मतलब रेज़र यूज़ करो। मेरी नेक्स्ट टिप ये है कि बालों की डायरेक्शन में ही आपको रेज़र यूज़ करना है। फॉर एग्जांपल अगर आपके हेयर ऐसे हैं, नीचे की तरफ हैं, तो आपको रेज़र भी ऐसे नीचे ही चलाना है, ऊपर उल्टा नहीं चला देना है, आड़ा तिरछा टेढ़ा मेढ़ा नहीं चला देना है। टेढ़ा मेढ़ा चलाओगे तो बालों की फिर ग्रोथ जो है वो आगे वैसी हो जाएगी और ऊपर चलाओगे तो आपको ब्लीडिंग वगैरह भी हो सकती है उल्टी डायरेक्शन में, या फिर रैशेस भी हो सकते हैं। तो बालों की ही डायरेक्शन में आपको रेज़र को यूज़ करना है। बहुत सारे लोगों की अगर ग्रोथ ही टेढ़ी मेढ़ी है तो आप फिर जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ से ऐसे ग्रोथ टेढ़ी जा रही है तो फिर आप टेढ़ा कर सकते हो, मतलब जिस तरफ हेयर जा रहे हैं उसी डायरेक्शन में आपका रेज़र भी जाना चाहिए।
मेरी नेक्स्ट टिप आप लोगों के लिए ये है कि आप चाहें तो बीच बीच में वॉश कर सकते हैं अपने रेज़र को भी और अपने उस एरिया को भी। प्यूबिक एरिया को आप ठंडे कोल्ड वाटर से रिंस करते रहें बीच बीच में और चेक करते रहें कि कहाँ कहाँ ग्रोथ रह गई है और वहाँ पे दोबारा से जो भी आप चीज़ यूज़ कर रहे हैं, shaving फोम, साबुन, शावर जेल, उसे वापस से वहाँ पे थोड़ा झाग बना के फिर दोबारा से आप यूज़ कर सकते हो। तो आप थोड़ा बीच में ब्रेक भी लेके चेक कर सकते हो कि कहाँ ग्रोथ निकली है, कहाँ नहीं निकली है। और रेज़र को भी अगर उसमें झाग या आपके बाल फंस गए हैं तो उसको भी बीच बीच में आप धोते जाइए, जिससे ईजी हो जाएगा बालों को आगे वाले, मतलब दोबारा जब निकालोगे उसको ईजी हो जाएगा निकालना। अब मेरी नेक्स्ट टिप ये है कि जब आपके हेयर वगैरह रिमूव हो गए, आपने क्लीन कर लिया, उसके बाद जब आप उस एरिया को सुखाओगे तो ऐसे रगड़ना नहीं है। उस समय आपकी जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव और सॉफ्ट होगी। धीरे धीरे पैट ड्राई करें और उसके बाद में आप मॉइस्चराइज़र कोई भी लगा सकते हैं। मॉइस्चराइज़र लगाना इसलिए ज़रूरी है कि अक्सर लोगों को शेव करने के बाद में या वैक्स करने के बाद में जिस एरिया से बाल निकले हैं वहाँ पे ईचिंग जैसी, खुजली जैसी फील होती है, तो वहाँ पे आप कोई भी मॉइस्चराइज़र यूज़ कीजिए। मॉइस्चराइज़र के तौर पे आप कोई बॉडी लोशन यूज़ कर सकते हैं या फिर नहीं तो आप कोकोनट ऑयल यूज़ कर सकते हैं, एलोवेरा जेल भी आप लगा सकते हैं। तो इस तरीके के कुछ मॉइस्चराइज़र आप यूज़ कीजिए। इवन आप रेगुलर बेस पे भी मॉइस्चराइज़र वहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये भी होता है कि रीग्रोथ जब बालों की हो रही होती है, जैसे तीन चार दिन बाद थोड़े से बाल दोबारा आना शुरू होंगे, तभी भी काफ़ी ईचिंग फील करोगे, तो तभी के लिए भी यही टिप है कि थोड़ा सा मॉइस्चराइज़ कर लीजिए उस एरिया को, तो आपको ईचिंग, खुजली वगैरह नहीं वहाँ पर फील होगी। नेक्स्ट एंड लास्ट टिप ये है कि कॉटन के अंडरवेयर पहनिए। अगर आप कोई ऐसा मटेरियल पहनोगे अंडरवेयर का जो कि इरिटेट करे आपके उस एरिया को, क्योंकि स्किन उस समय बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो चुकी होती है और आप कोई ऐसा अंडरवेयर पहन लोगे जो कॉटन का नहीं है या इरिटेट करने वाला है स्किन को, तो बहुत ही ईजीली आपको रैशेज़ एंड खुजली और ज़्यादा बढ़ सकती है, ये सारी प्रॉब्लम्स हो जाएंगी। तो साफ़ सुथरा कॉटन का अंडरवेयर पहनिए। एंड यही थे सारे टिप्स जो कि आपकी हेल्प करेंगे इजी बनाने में आपके shaving एक्सपीरियंस को। देखिए, shaving करने से बहुत सारे मिथ भी हैं shaving के, कि shaving करने से ना जल्दी जल्दी ग्रोथ आ जाती है या कट्स लग सकते हैं, इन्फेक्शन हो सकता है। अगर आप ये वाली जो मैंने टिप्स बताई इनको फॉलो करेंगे तो कोई ऐसा नहीं है कि आपको प्रॉब्लम होने वाली है shaving में। आप इजीली shaving भी कर सकते हो उस एरिया की। एंड ट्रस्ट मी, ये सबसे ज़्यादा इजी है, अपने कन्वीनियंस पे आप कर सकते हो, अपनी ग्रोथ को आप मेंटेन कर सकते हो कि कितनी ग्रोथ के बाद आपको करना है, खुद से कर सकते हो। चीप ऑप्शन है, ज़्यादा महंगा नहीं है, सो इसीलिए I recommend shaving. इसके अलावा अगर कोई और मेथड आपको जानना है कि और इसके अलावा क्या ऑप्शन है, तो उस पर ऑलरेडी मेरे चैनल पे वीडियो आपको मिल जाएगी, आप देख सकते हो, मैं लिंक दे दूँगी एंड स्क्रीन पे। चलिए आज के लिए था इतना ही। I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक करो, शेयर करो और मेरे चैनल पर बने रहने के लिए सब्सक्राइब करो। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में। Bye bye.